नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर जस्मी तालवालिया बेरियाट्रिक और एडवांस लेपिस्कोपिक सर्जन इस वीडियो में हम बात करेंगे उन पेशेंट्स के बारे में जो बेरियाट्रिक सरद्री से खबराते हैं और उनके पास वेट लॉस के लिए और कोई मेजर सल्यूशन नहीं है यानि वो पेशेंट जिनका BMI ज्यादा है एस्पेशली BMI 30 प्लस है जो और किसी मेथट से बेट नहीं लूस कर रहे हैं डॉक्टर उन्हें बेरियाट्रिक सरद्री एडवाइस कर रहे हैं लेकिन फिर भी क्योंकि ऑपरेशन का डर उनके अंदर इतना ज पिछले बहुत सालों से डिफ्रेंट बैलून्स रेकमेंडेड हैं जो वेट लॉस में हल्प करते हैं इन बैलून्स में कोई भी ऑपरेशन नहीं किया जाता आपके मुह से ही हम एक बैलून पेट के अंदर डालते हैं बैलून डालने से पहले डिफ्लेटेड रहता है यानि डिफ्रेंट बैलुन्स डिफ्रेंट फ्लीट से फिल किया जाते हैं और आफ्टर वाइल जब पेशन्ट अपना वेट लूस करक कर लेते हैं इन्हें इधर निकाल दिया जाता है या कुछ बालून अपने आप ही पास हो जाते हैं अब आप कहेंगे कि हर एक patient में फिर ये बालून कीयों नहीं डाल दिया जाता बिरेट्रिक सदरी का अगर एक अच्छा alternative है तो फिर बिरेट्रिक सदरी करवानी ही क्यों है ऐसा नहीं है, दोनों के अपने अपने प्रोज और कॉन्स हैं, कुछ पेशेंट्स में बिरेटरिक सदरी अच्छी रहती है, लेकिन अगर वो नहीं करवाना चाहते हैं, इसके लिए वो बैलून डाल सकते हैं, या फिर आपका वेट इतना जादा नहीं है, यानि BMI is less than 32.5, य या आपका BMI जादा है और आप बैलून से डखते हैं, इन दोनों कंडिशन्स में आप बैलून डलवा सकते हैं, यह एक अच्छी न्यूस है बहुत सारे पेशेंट्स के लिए, क्योंकि देखा गया है कि बहुत कम पेशेंट्स जो वाके ही बिरेटरिक सदरी के है और आप 10 से 15 परसेंट, मैक्सिमम 20 परसेंट वेट लूस करना चाहते हैं, तो बैलून से इतना वेट लॉस यूजली संभव होता है, अगर आपका BMI इससे भी जादा है और फिर भी आप बिरेटरिक सदरी नहीं करवाना चाहते हैं, फिर भी आप बैलून की मदद से कु अगर आप बिरेटरिक या बैलून नहीं डलवाते हैं, तब आपका वेट लगबग उतना ही रहेगा जो existing weight है और बैलून से at least 10 to 20% वेट लॉस हो जाएगा, अगर आप well committed हैं, lifestyle अच्छी रखते हैं, diet as recommended लेते हैं, dietation का कहा मानते हैं और साथ-साथ physical activity अच्छी करते हैं, बहुत सारे patients balloon के साथ भी 20% से जादा भी weight loss कर पाएंगे, balloons लगबग दो तराके हैं, एक तो traditional balloons हैं जो endoscope के थूँ डाला जाता है, यानि कि हम endoscope की tip के साथ balloon को attach करेंगे, उसके बाद endoscope की help से balloon को अंदर लेके जाएंगे, patient को कुछ minute के लिए बिहोश किया जाएगा, balloon stomach के अंदर जाने के बाद हम उसे inflate करेंगे, उसके साथ जूड़े हुए catheter के साथ, और उसके बाद हम balloon को अंदर छोड़ देंगे, ये balloons कई type के हैं, कई companies ने supply करती हैं, और ये 6 months से लेकर 1 year तक अंदर रखा जा सकता है, इसमें से एक spats balloon है, जो adjustable है, spats 3 के नाम से आता है, जि यानि कि अगर आपको ऐसा लगता है कि जादा बड़ा balloon अंदर होने की वज़े से आपको vomiting जादा हो सकती है, तो हम उसे पूरा up to the capacity initially fill नहीं करेंगे, कम fill करकर कुछ दिन आपको देंगे, ताकि balloon से आप adapt हो जाएं, और उसके बाद अगर required हो और further weight loss करने के लिए, then we can fill it up to the fullest, यानि हम इसे adjust कर सकते हैं, depending upon the patient's size of stomach and patient's need, अगर किसी point पर patient को लगे कि balloon की capacity जादा हो गई है और उसे टॉलेट नहीं कर पा रहे हैं, इन conditions में रादर कि हम पूरा balloon निकाल दें, हम इसका कुछ हिस्सा fluid का निकाल सकते हैं, और balloon आपके अंदर ही रहेगा, इससे जो wastage होन नहीं है, यानि balloon एक expensive product है, अगर निकाल देते हैं, इन टॉलेरंस की वज़े से, तो सारे पैसे waste हो सकते हैं, और अगर हम उसे adjust कर देते हैं, तो आप फिर further carry कर सकते है balloon को, उसके desired time तक, SPATS 3 balloon का यह बहुत बड़ा advantage है, over other balloons, कि इसे adjust किया जा सकता है, इसकी duration के लिए, यानि कि जो एक साल तक, जब तक balloon आपके अंदर रहेगा, हम इसे in between, अगर लगे कि ज़्यादा tight है, या ज़्यादा loose है, तो हम balloon को adjust कर सकते हैं, अगर आप इन सभी balloons, यानि intra-gastic balloon और swallow pill को, bariatric surgery से compare करें, तो bariatric surgery एक permanent modification है, बोड़ी के अंदर, यानि हम जो भी आपका stomach छोटा करेंगे, या intestine को bypass करेंगे, वो for the rest of the life आपके साथ रहेगा, इसी आप positively और negatively दोनों तरीके से देख सकते हैं, positive effect यह है, कि जो भी आपके अंदर change हुआ, वो पचिवी life आपके साथ रहेग और आपको weight maintain करने में असानी होगी, लेकिन negatively जो भी इसका negative side effect होगा, यानि जो आपको vitamin supplement लेने पड़ेंगे, वो supplements भी है आपको for the rest of life लेने पड़ेंगे, तो कुछ patients इसे positively देखते हैं, कुछ patients इसे negatively देखते हैं, हम आपका point of view change नहीं कर पाएंगे, बहुत सारे patients की thought profile नहीं करवाना, so अभी ये दोनों तरफ ही एक-एक option है, अगर आपको लगता है कि आप permanently अपने digestion system को chain करना चाहते हैं, और आपको operation से डर नहीं लगता, तो आप bariatric surgery की तरफ जा सकते हैं, उसमें भी कोई बहुत बड़ा risk involved नहीं है, these are very safe these days, और hospital stay hardly 2 दिन का रहता है, recovery कोई भी कट नहीं लगवाना चाहते, permanently body में कोई change नहीं चाहते, आपकी will power अच्छी है, आप body को balloons के थरजरिये ठीक कर पाएंगे, तो definitely you can go for balloons, intragastic balloons हैं, जो endoscopy के लिए डाले जाते हैं, या swallow pill है, जो बिना किसी endoscope के भी आप swallow कर सकते हैं, these are also good options, weight कम करना जरूरी है, आपके life के लिए, आपके आसपास लोगों के लिए, body में weight ज्यादा होने से हर second damage हो रहा है, आपके हर organ को ज्यादा weight की वज़े से damage हो रहा है, आपका heart, liver, kidney, जितने weight के लिए बने हैं, उससे बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं, तो इसलिए इसमें ज्यादा time ना waste करते हुए, आपको quickly act करना चाहिए और जो भी option आपको better suit करती है, उसे adopt करना चाहिए, I hope ये वीडियो देखकर आपको balloons के बारे में और उसका comparison as compared to bariatric surgery इसके बारे में कुछ idea मिला होगा और अपना decision पहले से अच्छी तरह से ले पाएंगे, Thank you.